मैं भीम मौर्य, आज मैं लेके आया हूँ गोदाउन वायरिंग, ठीक है? गोदाम की वायरिंग कैसे करते हैं? सबसे पहले हम वन वे स्विच लेंगे, उसके बाद हम एक टू वे स्विच लेंगे, ठीक है? जितने लैंप लगाना है, मैं चार लैंप लगाना है तो तीन तीन टू वे स्विच लेंगे और एक वन वे स्विच लेंगे, ठीक है? अगर तीन लैंप लगाना है तो दो टू वे स्विच लेंगे और एक वन वे स्विच लेंगे। अभी हम इसमें तीन लैंप का यूज करेंगे, उसके लिए दो टू वे स्विच होने चाहिए और एक वन वे स्विच, ठीक है? अभी हम तीन लैंप बना रहे हैं। ये पहला लैंप हो गया, दूसरा, ये तीसरा हो गया, ठीक है? सबसे आसान तरीका है कि सभी लैंपों में हम न्यूट्रल कॉमन कर देंगे, ठीक है? सभी लैंपों में न्यूट्रल का हम कनेक्शन कर देने पर है, ठीक। दूसरा लैंप में मैंने न्यूट्रल कर दिया है, ठीक है? तीसरे लैंप में लैंप में भी न्यूट्रल हो गया है, ठीक है? न्यूट्रल का कंप्लीट कनेक्शन हो गया है। अब हम फ़ेज़ वायर का कनेक्शन करेंगे। सबसे पहले हम फ़ेज़ वायर को वन वे स्विच में देंगे, ठीक है? उसके बाद वन वे स्विच से टू वे स्विच में जाएगा, वो भी मिडिल पे। इस टू वे के नीचे वाले पॉइंट से दूसरे टू वे के बीच वाले पॉइंट में कनेक्शन करेंगे। हमने यहाँ कनेक्शन कर दिया है। अब लैंप की बारी है, ठीक है? पहले पहला लैंप का कनेक्शन करेंगे। पहला लैंप का कनेक्शन करने के लिए हम टू वे के ऊपर वाले टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे। इस लैंप का कनेक्शन करने के लिए हम दूसरे टू वे स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट करेंगे, ठीक है? अब इस लैंप के कनेक्शन करने के लिए हम नीचे वाले टू वे स्विच के टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। इस तरह से गोदाम वायरिंग की कनेक्शन पूरा हो गया। एक बार इसका हम वर्किंग समझेंगे कैसे ये कार्य करता है, ठीक है? सप्लाई देने से पहले हम क्या करेंगे, टू वे स्विच के कंटेक्ट पॉइंट है उसको ऊपर कर लेंगे, ठीक है? मान लें कि ऊपर, ये ऊपर आन अवस्था में है, ठीक है? जैसे हम यहाँ सप्लाई देंगे, ऑन करेंगे, ये स्विच पहले से ऑफ अवस्था में रहेगी, ठीक है? जैसे ही हम ऑन करेंगे वन वे स्विच को, वैसे ही यहाँ पे फेज पहुँचेगा, ठीक है? यहाँ से न्यूट्रल कनेक्ट हो जाएगा और ये लैंप जल जाएगा, ठीक है?
जैसे हम हम आगे की तरफ़ बढ़ेंगे, ठीक है, उसके बाद क्या करेंगे, इस लैंप, इस स्विच को डाउन की अवस्था में करेंगे, ठीक है। वैसे ये लाइट जलना बंद हो जाएगी और ये लाइट शुरू हो जाएगी। कैसे शुरू होती है देखो, यहाँ से यहाँ से फ़ेज़, ये फ़ेज़ यहाँ के कनेक्ट हो जाता है, ये पहले से ऑन अवस्था में होती है, ठीक है, और ये लैंप जल जाता है, ठीक है। फिर जैसे ही आगे हम बढ़ेंगे, जैसे ही आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, इसको हम ऑन करेंगे। अब यहाँ से यहाँ तक दूरी तय करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको, इस स्विच को नीचे की तरह ऑन करेंगे, ठीक है। जैसे ही ऑन करेंगे ये लैंप जलना बंद कर देगा, ठीक है, और ये लैंप जला जाएगा ऐसे, ठीक है। फिर हम वापस लौट लौटेंगे, ठीक है। जैसे ही वापस लौटना चाहेंगे तो फिर हम क्या करेंगे, इसको यहाँ तो यहाँ तक तो लैंप जला है, ठीक है, यहाँ तक हम जैसे गलियारा कोई है, यहाँ तक तो हम खड़े हैं, ठीक है, यहाँ तक ये प्रकाश, ये लैंप प्रकाश दिखाई दे रहा है, इसके आगे ये अंधेरा है, ठीक है। तो हमको दूरी, हम दूरी चलना तय करेंगे, ठीक है। जैसे हम यहाँ तक पहुँचेंगे, वहाँ एक स्विच मिलेगा टू वे, ठीक, जो दिखाई दे रहा है। फिर हम क्या करेंगे, इस इस लैंप को बुझा देंगे, क्योंकि जब ये लैंप जलता रहेगा तो ऊर्जा की खपत ज़्यादा होगी, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ इसको बुझाने के लिए इसको अप कर देंगे, ठीक है। जैसे ही अप करेंगे यहाँ से कनेक्शन कट हो जाएगा और ये लैंप बुझ जाएगी, ठीक है। फिर यहाँ यहाँ से यहाँ तक आने के लिए हम क्या करेंगे, इस लैंप को, इस लैंप को अप करेंगे, ठीक है। जैसे ही अप करेंगे ये वाला लैंप बुझ जाएगी, ठीक है, और ये वाली लैंप जला, जल जाएगी, ठीक है। फिर लास्ट में पहुंचेंगे यहाँ पे, ठीक है। इसको बुझाने के लिए क्या करेंगे हम, इस लैंप को, इस स्विच, स्विच, स्विच को ऑफ कर देंगे, ठीक है। इसको हम चित्र के अनुसार समझेंगे, ठीक है। मान लो कि यहाँ से हमको यहाँ तक कोई रूम में जाना है, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, इस स्विच, इस लैंप को जलाएंगे, ठीक है। इस लैंप को जला देंगे, ये जल जाएगी, ठीक है। फिर हम यहाँ पे पहुँचेंगे तो हम क्या करेंगे, इसका स्विच यहाँ पे है, ठीक है, इस लैंप को जलाएंगे, लेकिन इस लैंप को बुझा देंगे। नहीं बुझाएंगे तो क्या होगा, कब आएंगे कब नहीं आएंगे, ये लाइट जलता रहेगा और ऊर्जा की खपत ज़्यादा होती रहेगी, ठीक है। तो इसलिए इस लैंप को क्या करते हैं हम, बुझा देते हैं, ठीक है। अब यहाँ से हम चल दिए, ठीक है। यहाँ पे इसके लिए इसकी, इसका स्विच लगा रहता है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, अभी यहाँ तक तो दिख रहा है, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, लेकिन इधर दिख नहीं रहा है। तो क्या करेंगे हम, इस लैंप को जलाने के लिए यहाँ इस टू वे स्विच को ऑन करेंगे और इस ये लैंप जल जाएगा। उसके बाद जैसे ही जलाएंगे ये इस लैंप को, ये लैंप बुझ जाएगा, ठीक है, और आगे की तरफ हम बढ़ जाएंगे, ठीक है।
और रूम में यहाँ पे चले जाएँगे। जैसे वापस पहुँचेंगे क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक चलेंगे, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक चलेंगे, ठीक है। तो क्या करेंगे, यहाँ से इसको ऑफ कर देंगे, ठीक है। फिर जैसे ही आप करेंगे तो ये लैंप जल जाएगा, ठीक है। जैसे इस ये लैंप जलेगा फिर आगे बढ़ेंगे, फिर ठीक है, इसको जैसे इसकी ज़रूरत पड़ेगी ऑन करेंगे, जैसे ही ऑन करेंगे इसको ये लैंप तो चलेगा, ये लैंप बुझ जाएगा, ठीक है। इस प्रकार इसका यूज करते हैं गोदाम में, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।